कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब निफ्टी लोईस्ट प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टोक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टोक में इंवेस्ट करे निफ्टी फिफ्टी स्टोक्स में इंवेस्ट करे या FD में करे दोनों Share के और Nifty के Annualized Return Percentage हमने देखे वही Return Percentage अगर बविशे में भी Continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा? आईए देखते हैं क्या होगा देखे प्रभ्णाइ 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 Thank you.